अभी तक हम अपने सिलेबस के दो पार्ट ख़त्म कर चुके हैं। उसमें एक जो सबसे बड़ा पार्ट है वो है Silviculture और दूसरा था छोटा सा मैंग्रोव्स एंड कोल्ड डेजर्ट। अब अपन थर्ड सब्जेक्ट की तरफ चलते हैं, ये है Silviculture system. अगर इसे ट्रेडिशनल भाषा में बोला जाए तो Silviculture system कुछ और नहीं है। जैसे हम एग्रीकल्चर है, मीन्स जो छोटे-छोटे प्लांट्स हैं उनके लिए हम एग्रीकल्चर क्रॉप करते हैं, वैसे फॉरेस्ट की भी एग्रीकल्चर है। फॉरेस्ट के ट्रीज को भी हम इसी एग्रीकल्चर टाइप से हम उन्हें ग्रो करेंगे, उन्हें हम राइज करेंगे, मतलब उनको मेंटेन करेंगे और लास्ट में उन्हें हार्वेस्ट कर लेंगे। तो एक टाइप से हम एग्रीकल्चर जैसी एक्टिविटी फॉरेस्ट ट्रीज के साथ जो कर रहे हैं, तो इस जिस सिस्टम के अंदर हम इन्हें पढ़ते हैं वो है अपना Silviculture system. अब जैसे कि एग्रीकल्चर सिस्टम है, यानी कि जो अपना एग्रीकल्चर की जो क्रॉपिंग सिस्टम है, इसके साथ कुछ इशू रहते हैं। इशू क्या होते हैं कि जब आप क्रॉप को हार्वेस्ट करते हो तो कोई फार्मर अगर हम ले लेते हैं, कोई एक छोटा सा फार्मर ले लिया, तो उसको जो मैच्योरिटी है, यानी कि क्रॉप की जो मैच्योरिटी है वो क्या हो रही है, या तो सीजनल है या एनुअल है, मतलब उसे हर छः मंथ या साल भर में उसे इनकम जनरेट हो रही है। तो क्योंकि उसको जो इनकम जनरेट हो रही है वो हर सिक्स या ट्वेल्व मंथ में हो रही है, मीन्स उसकी जो इनकम है वो सस्टेनेबल है, उसे हर साल मिल रही है। सेकंड जो स्टेक होल्डर है वो है फार्म में अगर देखा जाए वो है लेबर फोर्स। तो अगर लेबर फोर्स की बात की जाए तो उसे लगभग सीजनल अगर क्रॉप हो रही है तो उसे हर सीजन में उसे लेबर के लिए जॉब मिल रहा है, अपॉर्चुनिटी मिल रही है, वर्किंग के लिए अपॉर्चुनिटी मिल रही है। और अगर एनुअल बोला जाए तो उसे एनुअल पे मिल रही है। कहने का मतलब है अगर लेबर फोर्स को सीजनली माना जाए तो उसे कहीं ना कहीं हर सिक्स मंथ में से टू मंथ के लिए काम मिल जाता है, फोर मंथ वो घर पे बैठा रहता है या घर के काम करता है। तो इस टाइप से लेबर फोर्स को भी काफ़ी जॉब की अपॉर्चुनिटी मिल जाती है। अब यहाँ पर अपने जो बेसिक मुद्दे हैं वो है, एक है सॉइल इरोजन का मुद्दा और दूसरा है वेदर का इम्पैक्ट। तो एग्रीकल्चर क्रॉप पे देखो सीधी सी बात है कि जब हमने क्रॉप हार्वेस्ट की तो जो ज़मीन है वो एकदम खाली ओपन छोड़ दी होगी, तो यहाँ सॉइल इरोजन का इशू है, लेकिन क्योंकि जो फार्मर है वो कहीं ना कहीं यहाँ पर एक्टिविटी करता रहता है तो काफ़ी हद तक जो इरोजनल एक्टिविटीज़ हैं उन्हें मेंटेन कर लेता है। दूसरा अगर वेदर इम्पैक्ट के बोले जाए, जैसे कि फ्रॉस्ट है, हॉट और कोल्ड विंड है, इनका अपनी क्रॉप पे क्या इम्पैक्ट पड़ेगा एग्रीकल्चर की पे, तो कहीं ना कहीं फार्मर उसे भी मेंटेन करने की कोशिश करता है, तो फर्क तो पड़ता है लेकिन वो कहीं ना कहीं मेंटेन हो जाता है। तो ये तो रहा अपना एग्रीकल्चर से रिलेटेड एस्पेक्ट। अब यही बात हम अगर फॉरेस्ट ट्रीज पे अप्लाई करते हैं तो उनके साथ पहली बात तो यह है कि हम जब पेड़ को लगाते हैं उससे उसकी मैच्योरिटी तक एक तो अपना जो पीरियड है वो कितना हो गया। फॉर एग्जांपल अगर आपने पॉपुलर को ही लगा दिया तो टेन ईयर की मैच्योरिटी पे लगा दिया, अगर आप टेप टीक लगा देते हो तो उसका रहा चालीस साल या सिक्सटी ईयर, देवदार लगा दिया तो आपने डेढ़ सौ साल का रहा रोटेशन पीरियड। तो यहाँ पर पहला तो इम्पैक्ट ये पड़ा कि जो अपन कॉमर्शियल Forestry कर रहे हैं तो जो अपनी जो ट्री स्पीसीज है वो एनुअली ना हो करके पेरिनियल है, बीस साल, पचास साल, सौ साल में हार्वेस्टिंग होती है। तो अगर इसे फार्मर लगा दे अपने खेत पर तो उसके साथ पहला इशू क्या आया? पहला इशू आया कि उसकी जो मैच्योरिटी है वो एनुअल नहीं है, तो उसकी जो इनकम है वो भी एनुअल या सीजनल नहीं होगी, वो भी चालीस पचास साल बाद ही होगी या दस साल बाद होगी। तो अब लेबर फोर्स के साथ जो दूसरा स्टेक होल्डर है उसके साथ क्या इशू है? आपने अगर इस साल काम करा लिया, अगले चालीस साल उसे बिठा लोगे क्या? तब तक तो वो निकल जाएगा। तो और फिर चालीस साल बाद जब एकदम आएगा पूरा का पूरा हेक्टर में जो पूरा पूरा फॉरेस्ट कटेगा तो उसके लिए बहुत ज़्यादा लेबर चाहिए, उतनी लेबर अवेलेबल नहीं हो पाएगी। और फिर जब उस टाइम पे इतना सारा फॉरेस्ट कट के एकदम जब वुड एकदम मार्केट में जब आएगा तो मार्केट की जो एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी है, यानी कि जितना कंज्यूम कर सकता है मार्केट, उससे बहुत ज़्यादा है। उसका रिजल्ट होगा कि जब सप्लाई ज़्यादा हो जाएगी, डिमांड उतनी ही रही, तो मार्केट प्राइस गिर जाएँगे। इस टाइप से गवर्नमेंट को लॉस भी हो जाएगा। और सॉइल इरोजन की बात की जाए या वेदर की इम्पैक्ट की जाए तो जैसे फार्मर है वो मेंटेन कर लेता है, फॉरेस्ट में उतना मेंटेन करना पॉसिबल नहीं होता है, क्योंकि वहाँ जहाँ एग्रीकल्चर क्रॉप अपना पूरा पीरियड सिक्स मंथ में कंप्लीट करती है, तो जैसे ही आपने एग्रीकल्चर क्रॉप लगा दी वो अगले दो तीन मंथ में ही पूरी पूरी सॉइल को कवर कर लेगी, एक टाइप से अपनी जो लीव्स है उसका एक कवर प्रोवाइड करवा देगी। वहीं अगर फॉरेस्ट ट्रीज की बात की जाए तो इनकी स्पीड जो है ग्रोथ की वो थोड़ी स्लो होती है, तो इन्हें लग जाते हैं वही कवर प्रोवाइड करवाने में अगले तीन चार साल। तो ऐसे केस में जो सॉइल है वो ओपन बनी रहती है, तो यहाँ सॉइल इरोजन जैसी चांसेस हैं वो बढ़ जाते हैं। और क्योंकि जो ज़मीन है ऑब्वियसली फॉरेस्ट जो ज़मीन होती है वो प्लेन तो कभी होती नहीं, अक्सर अनड्यूलेटिंग हिली एरिया होगी, तो यहाँ सॉइल इरोजन के वैसे ही चांसेस काफ़ी ज़्यादा होते हैं। और वेदर इम्पैक्ट की बात की जाए तो जहाँ एग्रीकल्चर में छोटी ज़मीन होती है, एक फार्मर के पास दो हेक्टेयर या चार हेक्टेयर है, वो उसे काफ़ी मेंटेन कर सकता है। लेकिन यहाँ अगर एक जो फॉरेस्ट गार्ड है उसके अंदर आपने दस हज़ार हेक्टेयर एरिया पकड़ा दिया फॉरेस्ट का, तो एक गार्ड की इतनी लिमिट नहीं है, वो शक्तिमान नहीं है कि वो दस हज़ार हेक्टेयर एरिया के ऊपर घूम घूम करके फ्रॉस्ट से बचा ले। तो ये फॉरेस्ट के साथ कुछ कॉमर्शियल Forestry की बात की जाए तो ये फॉरेस्ट के साथ थोड़ी इश्यूज हैं। तो ये जो Silviculture system है, Silviculture system मतलब जैसे एग्रीकल्चर की क्रॉप का सिस्टम एग्रीकल्चर सिस्टम है, तो वैसे फॉरेस्ट की क्रॉप को लगाने से लेकर उसे हार्वेस्टिंग तक को वो पूरा जो सिस्टम बना उसे बोला हमने Silviculture system. तो ये जो Silviculture system है इसके डिफरेंट टाइप्स आएंगे। वो जो टाइप्स आएंगे वो इसी बेस पे आधार होंगे कि हम जिस टाइप की इनकी हार्वेस्टिंग करेंगे, जैसे हम पेड़ों को काटेंगे तो किस टाइप से काटा जाए, लोकलिटी के साथ उन्हें मैच बना के इनके काटने के जो पैटर्न है, फिर काटने के बाद जब नई क्रॉप उगाएंगे तो वो नई क्रॉप किससे उगा रहे हैं, सीड से उगा रहे हैं या कोपाई से उगा रहे हैं। तो इसके बेस के आधार पर हमने इस पूरे सिस्टम को क्लासीफाई किया है। तो पहले तो आपको समझना पड़ेगा कि Silviculture system की डेफिनेशन। डेफिनेशन हमारे लिए क्यों इम्पोर्टेंट है, क्योंकि क्वेश्चन जो आते हैं उनमें सबसे पहले तो एक क्वेश्चन यही बन जाता है, वो डेफिनेशन लिख देते हैं और आपसे पूछ लेते हैं कि ये है क्या। तो मतलब अपना ऑप्शन सीधा सीधा आ जाता है Silviculture system. तो यहाँ पर है according with the accepted set of silviculture principle. ये मेथड है कि जिसमें आप Silviculture प्रोसीजर है उसको वर्कआउट करते हैं किसी क्रॉप पे, वो स्टार्टिंग से लेकर के उसकी लास्ट की हार्वेस्टिंग तक, ठीक है, जो भी आपका एक्सेप्टेड सेट है प्रिंसिपल का उसके अकॉर्डिंग। अब यहाँ पर अपना मुद्दा आता है कि Silviculture system के टाइप। तो टाइप की बात की जाए तो जैसे फॉरेस्ट को किससे उगाया जा सकता है, या तो एक सीड से उगाया जा सकता है, या इसका दूसरा मुद्दा हो सकता है वेजिटेटिव यानी कि कॉपाइस वाला। तो अगर आपने जो फॉरेस्ट है, यानी कि सपोज आप ऐसे मान के चलेंगे कि इंडिया में पेपर की अभी बहुत ज़्यादा इशू चल रहा है, हमारे यहाँ जो पेपर आता है वो काफ़ी हद तक इंडोनेशिया से इंपोर्ट करते हैं। तो जो पेपर हम मंगाते हैं इंडोनेशिया से, अब मान के चलो मोदी जी ने बोल दिया कि हमें इंडिया को सेल्फ रिलायंट बनाना है और पेपर हम खुद प्रोड्यूस करेंगे, और कल राजस्थान गवर्नमेंट बोल देती है कि राजस्थान में टेन थाउजेंड हेक्टर एरिया है, कितना, टेन थाउजेंड हेक्टर एरिया है जिसमें हम प्लांटेशन करेंगे किसी की, यूकेलिप्टस की, फॉर पर्पज पेपर इंडस्ट्री को प्रमोट करने के लिए राजस्थान में, कि राजस्थान में जितना पेपर चाहिए वो राजस्थान में ही प्रोड्यूस हो, ये स्टेट रिलायंट पे ही चलेगा, आत्मनिर्भर स्टेट बनाने के चक्कर में आ गए। तो इतना जो प्लांटेशन करेंगे तो प्लांटेशन किस बेस पे कर सकते हैं, ये जो करेंगे राजस्थान वाले, फॉर एग्जांपल बोल रहा हूँ, तो ये क्या करेंगे, मतलब यहाँ पर क्रॉप लगाएंगे, फिर उसे मेंटेन करेंगे और लास्ट में हार्वेस्ट करेंगे, यही तो चलेगा पूरा प्रोसेस। मतलब क्या चलेगा, Silviculture system. तो ये जो सिस्टम चलेगा उसे तुम लगाओगे कैसे, या तो लगाने का काम है आप सीड से लगा दोगे, मतलब कहीं से सीड कलेक्ट करके लिया और लगा दिए, या फिर आप कोपाइस ग्रोथ करके लगाओगे, वेजिटेटिव करके ग्रोथ लगाओगे। तो अगर आपने जो फॉरेस्ट लगाया, अगर वो सीड से लगाया, तो सीड से जनरेट जो फॉरेस्ट है उनको हम बोलते हैं हाई फॉरेस्ट सिस्टम, क्योंकि Silviculture system है इसलिए टर्म यूज करेंगे सिस्टम, इनको हम बोलते हैं हाई फॉरेस्ट। और अगर आपने इसे कोपाइस से करके बनाया है तो इसे हम बोलते हैं कोपाइस फॉरेस्ट सिस्टम। ये दो टर्म आप याद रखना है। वैसे हमने Silviculture का जो आपके पास जो भी नोट्स है उसका जो सेकंड चैप्टर है उसमें ये हाई फॉरेस्ट और कोपाइस फॉरेस्ट को आप पढ़ चुके हो। अब अपना मुद्दा ये है कि हाई फॉरेस्ट कोपाइस फॉरेस्ट से काम नहीं चलेगा। अब यहाँ जो अपना हाई फॉरेस्ट है उसको काफी डिटेल में पढ़ना होगा।
अब हाई फॉरेस्ट मतलब वो फॉरेस्ट जिन्हें हमने सीड से उगाया है। अब यहाँ पर क्या है, एक पचड़ा और है, जैसे अपना ये रहा पूरा का पूरा एरिया, कौन सा कितना, टेन थाउजेंड हेक्टर का। अब आपके पास एक इशू है, या तो आप एक काम करेंगे, इस पूरे एरिया में आज ही प्लांटेशन कर देंगे, कब, ट्वेंटी ट्वेंटी में। और सपोज आपने यूकेलिप्टस की प्लांटेशन की है टेन ईयर रोटेशन पे, तो ट्वेंटी थर्टी में ये पूरी की पूरी क्रॉप मैच्योर होगी। लेकिन इसके साथ क्या इशू है, जब आज आप प्लांटेशन करोगे तो इस इतने बड़े एरिया के लिए आपको मान के चले पाँच हज़ार लोगों की ज़रूरत है, लेबर फोर्स की है। तो गवर्नमेंट को ये पाँच हज़ार लेबर फोर्स कहाँ से लेके आए एकदम, वो भी स्किल होनी चाहिए। दूसरा, उन्हें आज जैसे तैसे लेके आएंगे, दो महीने काम कराएंगे, इसके बाद छोड़ देंगे उन्हें। फिर अगले दस साल बाद जब ये कटाई आएगी तब वो काटने वाले इतने कहाँ से लेके आएंगे। और थर्ड पॉइंट, जब हम थ-, थर्टी में काटेंगे तो ये एकदम इतना ज़्यादा वुड प्रोड्यूस करेगा कि महाराष्ट्र जो अपने राजस्थान में जो इंडस्ट्री होगी वो उसे एब्जॉर्ब नहीं कर पाएंगे, क्योंकि उनकी ज़रूरत से ज़्यादा वुड प्रोड्यूस कर दिया। उसका रिजल्ट होगा कि वुड का जो प्राइस है वो नीचे चला जाएगा, गिर जाएगा। और थर्टी के बाद थर्टी वन, एक दो साल बाद फिर वही दिक्कत, फिर वुड नहीं है इनके पास। तो जो गवर्नमेंट है वो क्या करती है, ऐसा ना करके एक काम करेंगे कि जो हमारे पास दस हज़ार हेक्टर है, सपोज दस साल का रोटेशन है, तो इस पूरे एरिया को हम दस पार्ट में डिवाइडेड कर देंगे, नौ दस। इस पूरे एरिया को दस हज़ार हेक्टर को दस पार्ट में डिवाइडेड कर दिया, मतलब एक छोटा वाला कितने का बना, एक हज़ार का, एक हज़ार हेक्टर का। ये क्या करेंगे, दो हज़ार बीस में इस एरिया में प्लांटेशन कर देंगे, दो हज़ार इक्कीस में इस एरिया में करेंगे, दूसरे में दो हज़ार बाईस में इसमें करेंगे, तेईस में इसमें करेंगे, चौबीस में इसमें करेंगे। तो इस टाइप से प्लांटेशन करेंगे ये। इसका रिजल्ट क्या होगा कि जब टेन ईयर वाला पकना शुरू होगा तो दो हज़ार तीस में ये वाला पकेगा, पहला वाला ये पक के आ जाएगा दो हज़ार तीस में, ये जो दूसरी साल था ये आ जाएगा दो हज़ार इकतीस में। तो इस टाइप से क्या होगा कि हर साल एक साइकिल बन जाएगी कि आपको एक हज़ार हेक्टेयर की जो वुड है वो हर साल कट रही है। जब हर साल कटेगी तो आपको क्या होगा कि यहाँ प्लांटेशन में भी आपको मान के चलो पाँच सौ मजदूरों की ज़रूरत है, तो आज, आज पहले एरिया में काम करेंगे, इसमें काम करेंगे, अगली साल इसमें काम करेंगे, फिर अगली साल इसमें। तो इस टाइप से आप अपने पास परमानेंट लेबर फोर्स को रिक्रूट कर सकोगे। और इधर कटाई वालों के लिए भी आप अगर रिक्रूट करोगे तो वहाँ पर भी परमानेंट कर सकोगे। तो इस टाइप से जो लेबर फोर्स है आपके लिए वो परमानेंट हो जाएगी। इसका दूसरा बेनिफिट क्या है, जो इंडस्ट्री है उन्हें पता रहेगा कि यहाँ से एक फिक्स अमाउंट में वुड आना है, तो इंडस्ट्री उसी के हिसाब से डेवलप होंगी, मार्केट उसी के हिसाब से डेवलप होंगी। तो मार्केट में प्राइस की जो है वो अनस्टेबिलिटी नहीं होगी, प्राइस बचे रहेंगे। तो ये जो अपन बनाएंगे यहाँ पर, ये जो छोटे-छोटे ब्लॉक में जो अपन ने इस एरिया को डिवाइडेड किया, इसको बोलते हैं annual coup. Annual coup term याद रखना है इसे, एनुअल कूप, ये टर्म आता है कई बार। अब यहाँ बताने का पर्पज क्या था, एक तो ये पहला कॉन्सेप्ट है जिसमें आप पूरे एरिया में एक साथ रीजनरेशन वर्क कर रहे हैं, या दूसरे प-, दूसरे में आप कर रहे हैं उसके किसी पर्टिकुलर पार्ट में, छोटे पार्ट में। तो यहाँ पर यह है सिस्टम ऑफ कंसंट्रेटेड रीजनरेशन, मतलब पहला वो है जहाँ वो सिस्टम है जहाँ रीजनरेशन है वो किसी छोटे एरिया में कंसंट्रेटेड है, जैसे कि ये इसमें एक छोटे एरिया में कंसंट्रेटेड है आपका रीजनरेशन वर्क, आर्टिफिशियल रीजनरेशन कर रहा है नेचुरल, वो एक छोटे एरिया में ही कंसंट्रेटेड है। और दूसरा सिस्टम है वो है डिफ्यूज रीजनरेशन, मतलब इसमें आपने पूरे के पूरे फॉरेस्ट एरिया में ही आप रीजनरेशन एक्टिविटी कर रहे हो। और कुछ सिस्टम ऐसे होंगे जिन्हें हम एसेसरी में डाल देते हैं, जो ना पहले की कैटेगरी में आते हैं ना दूसरे की कैटेगरी में आते हैं, मिसलेनियस वाले, उन्हें हमने डाल दिया थर्ड कैटेगरी में, जिन्हें बोल दिया है एसेसरी सिस्टम। तो कंसंट्रेटेड रीजनरेशन में हम पहले क्लियर फिलिंग पढ़ेंगे, इसके बाद पढ़ेंगे Shelterwood. इन्हें करेंगे, इनके शब्दों के सेंस क्या है, जैसे जैसे अपना चैप्टर आगे पढ़ेगा ये अपने आप आपके दिमाग में क्लियर होते जाएंगे। तो हम पहले ले लेते हैं अपना क्लियर felling system. इसकी जो टाइप है वो देख लेंगे, पहले क्लियर फिलिंग, फिलिंग सिस्टम समझते हैं। अब मान के चलो यहाँ पर आपको वैसे दिख रहा होगा कि जैसे ये फॉरेस्ट एरिया है, इसका ये पूरा पूरा जो पैच है उसे बिल्कुल क्लियर कर दिया, क्लीन कर दिया, साफ कर दिया, आपको वहाँ कुछ भी नहीं दिख रहा है। ये किसमें चल रहा है अपना हाई फॉरेस्ट सिस्टम है। यहाँ पर ध्यान दो, अपन जो कर रहे हैं वो हाई फॉरेस्ट सिस्टम के अंडर पढ़ रहे हैं, कोपाइस के अंडर नहीं, एक अपना यहाँ पर क्या रहेगा कोपाइस। तो ये अपन पढ़ रहे हैं वो हाई फॉरेस्ट सिस्टम, और हाई फॉरेस्ट के अंदर है अपना कंसंट्रेटेड रीजनरेशन, कंसंट्रेटेड के अंडर पढ़ रहे हैं हम क्लियर फिलिंग। तो क्लियर फिलिंग का मतलब है आप अपनी जो क्रॉप है, जैसे कि एरिया है एग्रीकल्चर की तरह आप वहाँ पर पूरे पे रीजनरेशन करते हैं, क्रॉप को लगाते हैं, क्रॉप बड़ी होती है उसकी टेंडिंग एंडिंग जो भी करना है आप करते हैं, वीडिंग क्लीनिंग। लास्ट में जब क्रॉप पक जाती है तो पूरे क्रॉप को एक साथ काट देते हैं, जो भी आपका एरिया, पूरे एरिया को एक ही बार में साफ कर दिया, साफ मतलब बिल्कुल क्लीन कर दिया। हाँ ये बात है कि दो चार पेड़ छूट गए, छूट गए, वो दो चार पेड़ को कोई कंसीडर नहीं करता है, लेकिन मान के चलो आपके इस एरिया में अगर ये आपका जैसे हज़ार हेक्टर का एरिया था, दस हज़ार, दस हज़ार वाले में मान लिया, तो हज़ार हेक्टर के एरिया में से आपने दो चार पेड़ छोड़ दिए, बका के हज़ार के हज़ारों पूरे काट दिया।
तो इसको हम बोलते हैं क्लियर felling system. या फिलिंग का ध्यान रखना, ये अगर कभी लिखना आ जाए तो ये फिल जो होता है वो एफ ई डबल एल होता है, एफ आई फिल भरने वाला नहीं होता, ये ये नहीं है, एफ ई डबल एल होता है। क्लियर का मतलब साफ, तो क्लियर felling system का मतलब आप समझ गए होंगे। यहाँ एग्रीकल्चर जैसा है, क्रॉप लगाई, बढ़ने दी उसे, जब मैच्योरिटी है, जब पक गई वो, हमने पूरे के पूरे एरिया को काट लिया। अब जब आप ऐसे करते हो तो यहाँ पर आपके साथ दो इशू आ सकते हैं। इशू क्या आ सकते हैं कि जैसे आप कभी-कभी ऐसे एरिया में लगाया, जो भी ले लो, तो यहाँ पर एक टर्म आता है इक्वल या इक्वी प्रोडक्टिव एरिया। कहने का मतलब ये है कि जैसे अपने यहाँ पर जो एक एक हज़ार हेक्टेयर के दस एरिया डिवाइडेड किए थे, तो अगर ये एरिया अगर एग्रीकल्चर क्रॉप जैसे प्लेन एरिया है तो क्या होगा कि सभी एरिया की जो प्रोडक्टिविटी है, जो फर्टिलिटी है, वो एक ही है, यानी कि सभी का उत्पादन जो है वो बराबर है। तो इस केस में क्या होगा कि हम बराबर साइज के एरिया ले लेंगे। लेकिन पहाड़ों में क्या होता है कि कई बार एरिया जो है उनकी उत्पादन क्षमता ऊंच नीच होती है। जो घाटियां हैं, जो नदी के किनारे वाले एरिया होंगे, उनमें उत्पादन अच्छा होता है और पहाड़ियों की ढलानों पर उत्पादन थोड़ा कम होगा। तो फिर हम यहाँ पर क्या कर देते हैं कि इक्वल एरिया न लेके, मतलब मतलब एक टर्म होता है इक्वी एक्सटेंसिव, एक्सटेंसिव। तो इक्वी एक्सटेंसिव मतलब एक्सटेंशन में बराबर, मतलब साइज में बराबर। तो हम इक्वी एक्सटेंसिव ना लेके इक्वी प्रोडक्टिव एरिया ले लेते हैं। प्रोडक्टिव मतलब जो एरिया हम बनाएंगे उनके साइज ऊंच नीच होंगे, लेकिन उनका उत्पादन जो है वो बराबर होगा। तो इस टाइप से काम वही चलेगा, हम क्रॉप को लगाएंगे, क्रॉप बढ़ेगी, आगे पहुंचेगी और हम उसे लास्ट में हार्वेस्ट कर लेंगे। अब यहाँ पर जो पैटर्न था जो मैं बताना था एनुअल कूप का बात, एनुअल कूप के बारे में आपको बता ही चुका हूँ पूरा। इसकी जो क्लियर फिलिंग की डेफिनेशन है इसे आपको याद रख लेना है, क्योंकि यहाँ पर क्वेश्चन आता है और सीधे सीधे डेफिनेशन में क्लियर फील्ड भी लिखा होता है इन वन ऑपरेशन। यहाँ पर क्लियर फिलिंग जो अपन करते हैं एक ही बार में पूरी की पूरी क्रॉप को काट देते हैं। अगर दो चार पेड़ छूट जाते हैं लेकिन उसका कोई मतलब नहीं होता। बेसिकली बोला जाए टेन थाउजेंड में आपने से नौ हज़ार नौ सौ नब्बे आपने काट दिए, दस पेड़ बच भी गए तो कोई सेंस नहीं निकलता उनका। अब इस टाइप से आपने बनाया, ये अपना हो गया। अब इसको एक रिव्यू करना होता है इस पूरे क्लियर felling system का कि इसका ओरिजिन कैसी है, क्रॉप हार्वेस्टिंग कैसे करेंगे, क्रॉप के कैरेक्टर क्या है, एडवांटेज और डिसएडवांटेज, ये चीज़ें पढ़ना होती है क्योंकि इन्हीं पिलर पे अपने क्वेश्चन आएंगे। तो अगर क्रॉप की ओरिजिन की बात की जाए, ये क्रॉप किससे है, तो अपन किस में पढ़ रहा है, हाई फॉरेस्ट में, यानी कि ये कंफर्म है कि अपनी जो क्रॉप उगी होगी वो सीड से उगी होगी। हाँ, सीड कहाँ से आ सकते हैं? यूजुअली हम करते क्या है कि एक बार जब हम क्रॉप हार्वेस्ट कर देते हैं तो उसका रीजनरेशन जल्दी से हो सके तो हम आर्टिफिशियली सीड वहाँ पर लगा देते हैं, गाड़ देते हैं। लेकिन ऐसा नहीं कि हमेशा आर्टिफिशियली हो, पाँच दस परसेंट जो सीड है, क्योंकि वहाँ पर जो पेड़ काटे हैं उन्होंने भी तो कुछ सीड बनाए होंगे। दूसरा, सपोज हमने जो एनुअल कूप था वो इतने एरिया का ही काटा, इस एरिया का ही एनुअल कूप काटा, तो यहाँ का तो अभी कटा नहीं है, ये भी नहीं कटा है और ये भी नहीं कटा है। तो इस केस में क्या होगा कि इस एरिया के जो सीड्स हैं वो इधर आ जाएंगे, इस एरिया के सीड्स जो हैं और ये तीसरे एरिया के सीड भी इसमें आ जाते हैं। तो यहाँ नेचुरल का मतलब सीड कैसे भी आ सकते हैं, वो आर्टिफिशियल यानी कि बाय इंसान लगा जाए या नेचुरल, ये बात याद रखना। और इस टाइप की जो टर्म है वो डेफिनेशन में भी या क्वेश्चन जो आते हैं उनमें भी बिल्कुल ऐसी टर्म पूछ लेते हैं वो कि जो क्लियर felling है उसमें जो क्रॉप है ओरिजिनेट जो लगाई जाती है, राइज की जाती है, वो आर्टिफिशियली राइज की जाती है नेचुरल। तो ये कहीं ना कहीं दोनों सी हो जाती है, बट बेसिकली आर्टिफिशियल होता है क्योंकि हमारे पास इतना टाइम नहीं होता है कि हम नेचर नेचुरल रिजनरेशन के लिए उसे पाँच साल दस साल टाइम दें, हमें तो तुरंत चाहिए होता है अगले दो महीने में। तो इसलिए हम 99% तो अपनी आर्टिफिशियली होती है, एक दो परसेंट नेचुरल उग ही जाते हैं। अब मुद्दा आता है क्रॉप की, कि क्रॉप कितने ऑपरेशन में तुम निकालते हो। तो सीधी सी बात है, एक दिन खड़े होते हैं और पूरी की पूरी क्रॉप दो तीन दिन में ख़त्म कर देते हैं, काट देते हैं। तो एक ही बार में, एक टाइम में, वन ऑपरेशन में पूरी की पूरी क्रॉप हार्वेस्ट कर दी जाती है। अब अगर क्रॉप के कैरेक्टर की बात की जाए तो आपको पता है कि अगर हम एनुअल कूप की बात करें तो पूरा का पूरा जो एनुअल कूप है, हम जो भी बात करेंगे उस एनुअल कूप पे ही बात करेंगे, पूरे फॉरेस्ट एरिया की बात करने की कोई मुद्दा नहीं है, क्योंकि अपना जो भी बात चल रही है वो एनुअल कूप पे है, क्योंकि अलग-अलग रहेगा, लेकिन अपना जो ऑपरेशन है वो तो एनुअल कूप लेवल पे चल रहा है अभी। तो यहाँ जो क्रॉप की कैरेक्टर है वो इस एनुअल कूप में वो क्या रहेगा, इवन एजेड, पूरी की पूरी क्रॉप एक ही एक ही एज की होगी, क्योंकि सभी को एक ही साल लगाया गया। तो अगर हम इस पूरे फॉरेस्ट एरिया को देखें जो अपना था पूरा, इसको देखें तो यहाँ क्या मिलेगा आपको, मान के चलो एक एनुअल कूप मिलेगा जिसमें फसल जो है अपनी वो एक साल की है। दूसरा एनुअल कूप मिल जाएगी जिसमें दो साल की फसल हो गई होगी, मतलब उसे इससे एक साल पहले प्लांट कर दिया गया होगा। एक मिल जाएगा आपको जिसमें तीन साल की है और चार साल की है, किसी में पाँच साल की है। तो इस टाइप से आपको एक सीढ़ी जैसी ये स्ट्रक्चर बन जाएगी और जिनके बीच का जो डिफरेंस है वो है एक साल का, क्योंकि अपन एक्चुअल में हर एक साल के गैप से इन्हें प्लांट करते जा रहे थे। तो इस टाइप की जो सीरीज बन जाती है यहाँ से, तो एक होता है एज ग्रेडेशन। जब फॉरेस्ट मैनेजमेंट पढ़ेंगे तब हम देखेंगे कि एज ग्रेडेशन होता क्या है। एज ग्रेडेशन का मतलब होता है कि ये कैटेगरी और ये कैटेगरी है, इनके बीच में जो एज का डिफरेंस अगर एक साल की ग्रेड से लगाया गया है तो हम उसे बोलते हैं एज ग्रेडेशन। और अगर इसमें कोई गायब नहीं है, मतलब एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल, अगर मान चलो पाँच ना हो कि यहाँ छः सात है, तो यहाँ एक पाँच अपना गायब हो गया था, गायब हो गया तो इसे हम नॉर्मल सीरीज नहीं बोल सकते क्योंकि यहाँ गायब है। अगर कोई गायब नहीं है और ये बिल्कुल सीधे सीधे ऐसे चलते जा रहे हैं अपने, तो हम बोल सकते हैं कि एज ग्रेडेशन की बिल्कुल नॉर्मल सीरीज बन गई है। तो यूजुअली जो अपने क्लियर felling system है उसमें ये normal series of age gradation बनती ही है, और ये कई बार पूछा भी जाता है कि ये normal series of age gradation कहाँ मिल जाती है, तो अपन को मिलती है क्लियर felling system में।
अब इस क्लियर felling system के कुछ एडवांटेज और डिसएडवांटेज हैं जिन पर काफ़ी क्वेश्चन आ चुके हैं। एडवांटेज की बात की जाए तो देखो ये एग्रीकल्चर जैसा है, आपने एक बार क्रॉप गए, हार्वेस्टर लिया और पूरी क्रॉप को काट दिया। इसके बाद आपने फिर वहाँ पर नई क्रॉप की सीड डाली, नई क्रॉप उगाई और 10 साल के लिए आप अपने घर पे आके बैठ गए। तो 10 साल बाद फिर गए और फिर काट ली। तो एक टाइप से ये सिंपलेस्ट सिस्टम है, इसमें दिमाग का दही कुछ होता नहीं है। दूसरा, अगर रीजनरेशन की बात की जाए या फिलिंग की बात की जाए, मतलब फिलिंग वर्क या रीजनरेशन वर्क, तो कंसंट्रेटेड होता है। कंसंट्रेटेड मतलब वो जो पूरा आपके पास जो भी गिवन एरिया है उसकी एक छोटे से जो एनुअल कूप है उसी में हो रही होगी, पूरे एरिया में नहीं फैली होगी। ठीक है। तो तीसरा मुद्दा आता है यहाँ पर रेगुलेशन कंपोजिशन ऑफ न्यू। अब अब अगर कभी हमें एग्जॉटिक को लगाना हो तो देखो एग्जॉटिक को अगर आप कहीं से ऑस्ट्रेलिया से खरीद के ले आए या अमेरिका से लेके आए, आपका प्लांट पड़ रहा है डेढ़ लाख का, क्योंकि प्रोजेक्ट तो करोड़ों के है। अगर आपका एक प्लांट पड़ रहा है डेढ़ डेढ़ लाख का, उसे आपने किसी दूसरे पेड़ के अंडर लगा दिया और उस पेड़ का एलिलोपैथिक इम्पैक्ट पड़ गया इस पर, वो प्लांट मर गया, तो आपको लॉस हुआ डेढ़ लाख का। तो इस केस में आपको ऐसी जगह लगाना होता है कि जहाँ वो प्रॉपरली ग्रोथ कर पाए, कौन, एग्जॉटिक, उस पर अपने यहाँ के लोकल प्लांट का इम्पैक्ट ना पड़े। तो आप इस टाइप से जब एग्जॉटिक को लेके आते हो तो उन्हें कहीं ना कहीं क्लियर felling system में ही ग्रो करते हो। तो यहाँ पर अगर हम क्लियर फिलिंग के एग्जॉटिक को इस टाइप से फॉरेस्ट में लगा दें तो वो भी हमें आसान जाता है। इंट्रोडक्शन मतलब एग्जॉटिक का इंट्रोडक्शन। और क्योंकि ये जो ऑपरेशन है ये बिल्कुल खेती जैसा काम है, सबको पता होता है, पूरे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में नीचे फॉरेस्ट जो गार्ड है वहाँ से लेके पीसीसीएफ तक को पता होता है कि यहाँ पर कितने साल के पेड़ हैं, कितने पेड़ हैं, क्या है। तो सुपरविजन डिपार्टमेंटल लेवल पे और एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल पे बहुत आसान होता है, सबको पता होता है कि कब क्या होना है। तो यहाँ सुपरविजन काफ़ी इजी हो जाता है। इसके साथ साथ एक इशू और है, क्योंकि जो फॉरेस्ट है, अगर हम इसे गवर्नमेंट फॉरेस्ट मान लें तो जो फॉरेस्ट है वो गवर्नमेंट की प्रॉपर्टी है, गवर्नमेंट कर रही है, तो वहाँ पर फॉरेस्ट जो पीपल है, ट्राइबल पीपल है, उनके भी राइट है, खासकर ग्रेजिंग राइट्स हैं उनके। तो अब आप अगर कहीं हज़ार हेक्टेयर में ऐसे करने लगे, आपने हज़ार हेक्टेयर को मान के चलो चालीस साल के लिए बंद कर दिया, तो ये लोग कहाँ जाएंगे, उनके एनिमल्स हैं, कैटल्स जो हैं वो कहाँ जाएंगे। तो यहाँ पर क्लियर फिलिंग आपको थोड़ा आसान कर देता है कि आप एक छोटे से पार्ट में रीजनरेशन एक्टिविटी करते हो, एक डेढ़ साल में उसे आर्टिफिशियली ग्रो कर लिया, जैसी वो एक हाइट की होगा आप उस एरिया को जल्दी से खोल देते हो ग्रेजिंग एक्टिविटीज़ के लिए। तो इस टाइप से आपका जो बैन लगाना होता है वो कम पीरियड का होता है, जल्दी से उस एरिया को खोल दिया जाता है।
और एक टर्म आता है नॉर्मल फॉरेस्ट। तो नॉर्मल फॉरेस्ट क्या होता है इसे बाद में देख लेंगे। एक बेसिक टर्म याद रखो कि नॉर्मल फॉरेस्ट क्या है। नॉर्मल फॉरेस्ट जो टर्म है एक आइडियल फॉरेस्ट है। आइडियल का एक बेसिक यहाँ पर ऐसा समझ लो कि मान के चलो आपके दिमाग में एक फॉरेस्ट बना हुआ है कि ये एक एरिया है, ये हमारे लिए आइडियल तब होगा कि अगर इसमें अगर हम प्लांटों को देखें तो यहाँ मान दस हज़ार प्लांट इस एरिया में ग्रो हो सकते थे और इसमें अगर एक्चुअल में देखोगे तो वो दस हज़ार ही प्लांट है। मतलब सभी प्लांट बिल्कुल स्टैंडर्ड आइडियल कंडीशन में है, तो हम उसे बोलेंगे नॉर्मल फॉरेस्ट। तो ये नॉर्मल जो है वो एक आइडियल कंडीशन है, ये कहीं एडजस्ट नहीं करते हैं। लेकिन जो क्लियर फेलिंग है वो क्योंकि हम क्लियर felling system में प्लांटेशन को जब सीड लगाते हैं तो बिल्कुल उसी गैप पे लगाते हैं जो हमें चाहिए, तो कहीं ना कहीं वो बिल्कुल कंट्रोल्ड होते हैं टोटल और वो नॉर्मलिटी के बिल्कुल पास में ही होते हैं। ठीक, इतना हो गया अपने इसके एडवांटेज। अब इस सिस्टम के कुछ डिसएडवांटेज हैं, जैसे कि अपन प्योर क्रॉप के साथ जो डिसएडवांटेज देख चुके थे वही क्लियर फेलिंग के डिसएडवांटेज है। क्योंकि अगर आपने यहाँ पर क्रॉप लगा दी तो क्रॉप लगाने के साथ क्या इशू है, आज क्रॉप लगा दी, उसे क्रॉप को उस एरिया को कवर करने में लग गया एक या दो साल, तब तक वहाँ पर वीड और ग्रास है वो एकदम घुसपैठ कर देते हैं। तो इस वजह से क्या होता है कि अगर वीड ग्रास है तो एक तो कॉम्पिटिशन में अपने मैंने प्लांट को हरा देते हैं, दूसरा क्या होता है कि अगर ये वीड ग्रास है ये तो छः मंथ की है, ये सूख गए, गर्मियाँ आएंगी ये सूख जाएंगे, तो वहाँ पर एक टाइप से फायर के लिए एक मटेरियल अवेलेबल करा दिया, तो फायर हैजार्ड के चांसेस वहाँ बढ़ जाते हैं। इसके साथ जो अपनी क्रॉप है वो इवन एजेड है, जैसे कि मैं मिक्स स्टैंड में बता चुका था आपको Silviculture में कि जो मिक्स स्टैंड होता है उसमें जो इसकी रूट्स होती हैं वो अलग-अलग डेप्थ, डेप्थ पे होती है, तो यहाँ पर सॉइल की पोटेंशियल को फुली यूटिलाइज कर लेते हैं, जबकि यहाँ इवन एजेड क्रॉप जो है उसकी करना पॉसिबल नहीं हो पाता है क्योंकि एक ही क्रॉप है और सभी की रूट एक ही डेप्थ पे है, तो not utilize site quality fully. और ऑब्वियसली जो एनुअल यील्ड की बात की जाए तो हमारे दिमाग में जो एनुअल यील्ड होता है वो केवल कॉमर्शियल एस्पेक्ट होगा। तो कॉमर्शियल एस्पेक्ट से बोला जाए तो क्लियर felling system में सबसे ज़्यादा यील्ड मिलती है, यस राइट है ये। लेकिन अगर हम अदर एस्पेक्ट को देख लें जिसमें हम इंटेंजिबल बेनिफिट को भी काउंट कर लें, कार्बन कैप्चरिंग जैसी चीज़ों को बात कर लें, उसकी इकोलॉजिकल वैल्यूज को बात कर लें, तो जो अनइवन एजेड सिस्टम है यानी कि मिक्स फॉरेस्ट सिस्टम है उसमें प्रोडक्टिविटी ज़्यादा है, मीन्स उसमें ज़्यादा उत्पादन होता है कंपेयर टू क्लियर felling के। बट दोनों के एस्पेक्ट ध्यान रखना। जस्ट अगर आपका टिम्बर प्रोडक्शन है यानी कि इकोनॉमिकल वैल्यू है तो क्लियर felling में सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन होता है। यहाँ आपको एक बात समझ में आ गई होगी कि क्लियर felling system जो है उसका मतलब क्या है कि एग्रीकल्चर की तरह है, पेड़ों को लगा दो और क्रॉप एक बार लगा दोगे वो बड़ी होगी और लास्ट में उसे काट लोगे।
लेकिन अपने इसके साथ भी वो जो एग्रीकल्चर में पढ़ेंगे वैसी कुछ इशू है। पहला तो इशू ये है कि जैसे हिली एरिया है, हिली एरिया में अगर हमने ऐसी क्रॉप को एक बार हार्वेस्ट कर दिया, एकदम एरिया को ओपन कर दिया, तो ये जो एक दो साल में जब अपनी वेजिटेशन उस एरिया को कवर करेगी, एक दो साल हिली एरिया के लिए बहुत बड़ी टाइम पीरियड होता है, क्योंकि इतनी में एक दो बार बादल फट गए उस पूरे एरिया को इरोड कर देते हैं और फिर उस एरिया को रीजनरेट करने में हमें अपने ग्रैंडफादर के भी ग्रैंडफादर याद आ जाते हैं। तो एक तो ये सॉइल इरोजन हिली टोपोग्राफी में बहुत बड़ा इशू है। दूसरा आपको पता है कि डिपार्टमेंट हमेशा ये चाहता है कि रीजनरेशन है, हम हमेशा आर्टिफिशियल ही क्यों करें, क्योंकि आर्टिफिशियल का मतलब है आपको वहाँ पैसा लगेगा। लेबर अगर सीड डालने जाएगी तो सीड के कलेक्शन से लेकर के सीड के प्रोसेसिंग से लेकर के सीड को ज़मीन में गाड़ने तक आपका पैसा लगता है। तो आप चाहते हो कि वो पैसा आपका जो है वो थोड़ा कम हो, तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आप यही ट्राई करोगे कि आपका जो इन्वेस्टमेंट है वो थोड़ा कम हो। तो आप इस टाइप का सिस्टम को प्रमोट करोगे कि यहाँ सीड जो है वो कहीं ना कहीं आसपास के पेड़ों से अगर आ जाएंगे तो ज़्यादा बेटर है। मतलब इस एरिया को रीजनरेट में हम आर्टिफिशियली सपोर्ट करें, हम प्योर हंड्रेड परसेंट आर्टिफिशियल ना होकर के अगर हम यहाँ पर सत्तर परसेंट या साठ परसेंट ही आर्टिफिशियल करें तो अच्छा है, तीस चालीस परसेंट इधर से सीड आ जाएंगे तो कम से कम हमारा जो कॉस्ट है वो गिर जाएगा, मतलब कॉस्ट थोड़ा कम होगा। इसके साथ साथ एक बात और, अगर हम क्लियर felling को किसी बड़े एरिया में कर दें तो वहाँ पर ये भी तो डिपेंड करता है कि लोकल मार्केट कितना है। लोकल मार्केट ट्री की रोटेशन पीरियड है, कई बार जो स्पीसीज है, क्लियर felling तो लाइट डिमांडर स्पीसीज में बहुत अच्छा होता है क्योंकि यहाँ पर सभी एक ही एज के हैं और सभी को बराबर धूप मिल रही है। लेकिन अगर हम सेट डिमांडर स्पीसीज को भी ग्रो करना चाहते हो, मतलब ऐसी स्पीसीज जो दूसरे पेड़ की छाई में रहना चाहती है, तो यहाँ पर उन्हें ग्रो करना पॉसिबल नहीं है। तो इस क्लियर felling system के कुछ इश्यूज हैं, इन इशू को जो कम करना है उसके लिए अपन आगे के सिस्टम आएंगे। बाद में Shelterwood system जो डेवलप किया गया वो इसी क्लियर felling system के बेस पे ही, उसके इशू के बेस पर ही बनाया गया है। इससे पहले हम एक बार इस क्लियर felling system को रिव्यू कर लेते हैं। इस रिव्यू में क्या देख लेंगे कि हमने इसका पहले तो हमने इसका डेफिनेशन वाला पार्ट पढ़ा और फिर एनुअल कूप वाला पार्ट पढ़ा। इसके बाद हमने इसकी ओरिजिन देख ली थी, क्रॉप की हार्वेस्टिंग देख ली थी, वन ऑपरेशन में करते हैं, क्रॉप की कैरेक्टर देख लिए थे, बिल्कुल इवन एजेड वाली सिंगल एज वाली क्रॉप की कैरेक्टर थे। फिर इसके एडवांटेज और इसके इशू देख लिए थे हमने। अब यहाँ पर इशू के साथ जो कॉस्ट थे, जैसे कि ये जो थे विंड थ्रो वगैरह के हैं, स्नो फ्रॉस्ट के हैं, सॉइल है, रीजनरेशन इशू है, जो अपनी कॉस्ट बढ़ा रहे थे, इनको ये एक टाइप से जो अपने डिसएडवांटेज जो थे इसके, इनके लिए अपन अलग अगला सिस्टम लेके आएंगे, वो आएगा Shelterwood system. लेकिन Shelterwood पे जाने से पहले ये जो क्लियर felling system है, इसी में अगर थोड़ा बहुत चेंज कर दिया जाए तो ये इशू को भी काफ़ी हद तक कंट्रोल किया जाता है। तो इस टाइप से क्लियर felling system के दो मॉडिफिकेशन है।
एक होता है क्लियर स्ट्रिप सिस्टम और दूसरा है अल्टरनेट स्ट्रिप सिस्टम। ये क्लियर स्ट्रिप और अल्टरनेट स्ट्रिप क्या है? इन्होंने ये बोला कि ये जो अपना एनुअल कूप है, ये वाला, ये एनुअल कूप है अपना, तो इन्होंने बोला कि एक काम करते हैं, इस एनुअल कूप में हम जो फसल को काट रहे हैं वो हम बिल्कुल ऐसी ना काट के पूरे पूरे एनुअल कूप को एक साथ उड़ा दें। हम चलो एक काम करते हैं, इसे कुछ पीरियड से काटेंगे। चाहे आप पीरियड को उसे एनुअल कूप को सिक्स सिक्स मंथ कर दो या थ्री थ्री मंथ कर दो या फोर फोर मंथ करके कर दो। तो आप यहाँ पर क्या करोगे, एक क्रॉप है उसे इसकी काटोगे, मतलब इसे काट लिया, बाद में इसे काटोगे और फिर इसके बाद में इसे, ये अपना एक पैच हो गया, दूसरी पैच को फिर यहाँ पर फोर्थ फिफ्थ और सिक्स। तो एक टाइप से यहाँ से आपका एक सिस्टम चल रहा है तीन तीन की। तो यहाँ पर क्लियर स्ट्रिप मतलब आप जो कट कर रहे हो वो स्ट्रिप में कर रहे हो, बिल्कुल गोल पैच में ना करके या बड़े पैच में ना करके स्ट्रिप में कर रहे हो, और वो भी एक दूसरे की तरफ प्रोग्रेस में चल रही है। तो इसे हम बोल देते हैं क्लियर स्ट्रिप। और ये जो स्ट्रिप चल रही है वो उसकी प्रोग्रेस की डायरेक्शन ये है, जबकि अपनी विंड डायरेक्शन ये है। तो इस टाइप से विंड यहाँ से सीड भी लेके आएगी, तो सीड आएंगे तो क्या आएगा, काफी हद तक सीड इधर से मिल जाएंगे। तो इसका मतलब है नेचुरल रीजनरेशन वाले भी इशू थोड़े अपने सॉल्व हो जाएंगे, कहीं ना कहीं सीड आ जाएंगे तो नेचुरल रीजनरेट भी हो जाएंगे। यूजुअली जो स्टेप है, तो यहाँ पर हम क्या करते हैं कि ये अपने जो एनुअल कूप है इसको एक एनुअल कूप का हम दो या तीन में डिवाइडेड कर देते हैं, और इस टाइप से जैसे यहाँ पर तीन में डिवाइड कर दिया और हमने एनुअल कूप को भी एक्चुअली एक एक साल में डिवाइड कर दिया, तो एक एनुअल कूप ही तीन साल का पार्ट का में कट रहा है। मतलब एक एनुअल कूप एक ही साल ना कट के वो अगले तीन साल में कट रहा है, ऐसा भी कई जगह कर देते हैं। दूसरा मुद्दा है वो वहाँ पर क्या कर देते हैं, अल्टरनेट स्ट्रिप। आप इसमें अल्टरनेट स्ट्रिप में ये ऐसे याद रखो कि जहाँ इसमें प्रोग्रेस हो रही थी, इन्होंने क्या बोल दिया कि देखो हम एरिया को दो पार्ट में डिवाइडेड करेंगे, एक वाला ये है एक ये। इस साल अगर हमने इस एरिया को काटा, अगले साल हम इस एरिया को काटेंगे। तो इस टाइप से अल्टरनेट अल्टरनेट में पूरे एरिया को काटा जाता है। तो ये है अल्टरनेट स्ट्रिप सिस्टम। अब अपन को याद रखना है ये क्लियर felling system के एग्जाम्पल। तो क्लियर felling system कहाँ अप्लाई होगा, जो अपनी लाइट डिमांडर स्पीसीज है उनके लिए। लाइट डिमांडर स्पीसीज कौन है, जैसे कि एक एग्जाम्पल अपना टीक है, दूसरा एग्जाम्पल साल है और तीसरा है कैजुराइना इक्विसिटिफोलिया। क्योंकि ये तीनों के तीनों कैजुराइना एग्जॉटिक था तो उसके लिए यूज किया गया। तो ये तीन एग्जाम्पल याद रखना है, अगर कभी क्वेश्चन आया तो इन तीनों से काम हो जाता है अपना। अब इस पे एक दो क्वेश्चन कर लेते हैं, इसके बाद अपन अगले सिस्टम पे चलेंगे।
What do you understand by the clear felling system? आप क्लियर फिलिंग सिस्टम से क्या समझते हैं? In this system soil is conserve, maintain natural soil flora and fauna, invasion of weed and grass decreases. तो ये जो बात है ये तो बोल रहा है कि आप ऐसा सिस्टम है जिसमें इन चीज़ों को वीड और ग्रास को आप रोक देते हो, सॉइल फ्लोरा और फोना को कंजर्व करते हो। अरे काहे की कंजर्व रहा, आपने जब पूरा पूरा एरिया ही साफ कर दिया एक बार काट करके, तो आप फोना फ्लोरा कुछ बची नहीं, सब मर गई। दूसरा इन्वेजन ऑफ वीड, तो आप तो सॉइल इरोजन और वीड को प्रमोट कर रहा है क्लियर फिलिंग में, तो पहला ऑप्शन तो बच ही नहीं रहा, उससे बैठ ही नहीं रहा। Silviculture दूसरा ऑप्शन है अपना, a silviculture system in which equal या equiproductive area of mature crop are successively clear felled in one operation to be regenerate mostly frequently artificially. तो ये जो है वो सीधी सीधी क्लियर फिलिंग की अपनी डेफिनेशन है और यही अपना आंसर है इसका। नीचे भी देख लेते हैं, this system does not involve formation of annual coupe. बोला एनुअल कूप का फॉर्मेशन इसमें होता ही नहीं है, तो ये तो बात ही गल, नहीं गलत है, मतलब होता है एक्चुअल में, जबकि ये नॉट बोल रहा था। In this system the new crop is involve by filling, filling of older crop. ये जो चीज़ है इसे आप पढ़ोगे Shelterwood में, तो Shelterwood system में तो ये इसका पार्ट नहीं है, इसलिए ये भी गलत है, ये भी गलत है, तो अपना आंसर आ गया बी। अब देख लेते हैं next question. Clear felling system with natural regeneration is successfully follow in plantation of Nilgiri hills for. इनका कहना है कि नीलगिरी हिल रीजन में ये जो क्लियर फिलिंग सिस्टम है वो किसके साथ यूज किया जाता है। अब ऑब्वियसली कई बार ऐसा होता है कि क्वेश्चन ऐसा टिपिकल आ गया और हमें इसका आंसर किसी का नहीं पता, तो पहले हमें ये याद रखना पड़ेगा कि जो भी ऑप्शन दिए हैं ऐसा कौन सा पेड़ है जो नीलगिरी रेंज यानी कि साउथ इंडिया तरफ उगता हो। अब पहला ऑप्शन है बबूल। बबूल को आप जब भी पढ़ोगे आगे भी आएगा, इसके Silviculture system के बाद जो सब्जेक्ट आएगा वो ये ट्री स्पीसीज आएगा जिसको आप उनको रट्टा मारना है दर। तो जो बबूल है ये कहाँ उगेगा? Black cotton soil. Black cotton soil कहाँ? महाराष्ट्र है, यूपी है, राजस्थान, एमपी है। तो नीलगिरी में नीलोटका का कोई काम नहीं है। दूसरा अकेसिया कटिचू खैर, ये चंबल वैली में काफ़ी उगती है और मेजोरिटी इधर ही है खैर जो है। और जो ग्वालियर वाला रीजन है मुरैना जो है, तो जो कत्था इंडस्ट्री है वो सबसे ज़्यादा यहाँ एमपी का जो मुरैना है उसी में, पानसी तोमर वाला जो जिला है तो उसी में सबसे ज़्यादा ये कटेचू की जो मतलब कत्था बनाने की इंडस्ट्री है। कत्था वही है जो अपन पान पे लगाते हैं। अब यहाँ आपके पास बचा अकेसिया मैंजियम और दूसरा बचा अकेसिया मियरेंसी। तो यहाँ पर अगर अपन को कंफ्यूजन हो, देखो 50% तो अपना आंसर सॉल्व हो गया, अब बचा है 50% मैंजियम और मियरेंसी।
अब यहाँ पर कंफ्यूज हो सकते हैं कि मैंजियम लगाएं या मियरेंसी। देखो यहाँ आंसर दिया है कि उसका आंसर मियरेंसी है, वो अलग बात है, लेकिन अगर एग्जाम में पड़ जाए और लगा नहीं हो, अगर आपको नहीं आ रहा है और नेगेटिव मार्किंग है तो वहाँ पर छोड़ना एक बेटर ऑप्शन है। लेकिन मैं कभी ऐसे छोड़ने के सजेस्ट नहीं करता हूँ, क्योंकि जब आप 50% को हटा चुके हैं तो पॉसिबल आपको जीतने के 50% होती है, वैसे भी नेगेटिव मार्किंग 1/3 होती है। तो यहाँ पर मैं या तो मेरेंसी लगाऊंगा या मैंजियम लगाऊंगा, कोई एक लगा के आता, ठीक है। या इसका आंसर जो है ए है मेरेंसी, वो सही है, क्योंकि कई बार ऐसे क्वेश्चन पता नहीं होते हैं। तो यहाँ पर जो अपना क्लियर felling system था वो अपना हो गया कंप्लीट। अब चलते हैं अपने दूसरे सिस्टम की तरफ, वो है Shelterwood. तो पहला अपन को ये समझना पड़ेगा कि क्लियर felling system के साथ इशू क्या थे। पहला इशू था रीजनरेशन कॉस्ट, क्योंकि वहाँ पर अपन को ना क्योंकि वहाँ पर अपन को 96% जो क्रॉप थी उसे आर्टिफिशियली ग्रो करना पड़ रहा था, तो इस टाइप से हमारी जो रीजनरेशन कॉस्ट है वो काफ़ी बढ़ गई थी। दूसरी प्रॉब्लम है क्लियर फिलिंग को हम हिली रीजन में नहीं यूज कर सकते, क्योंकि वहाँ जो सॉइल इरोजन है उसकी इशू काफ़ी ज़्यादा है। तीसरा जो विंड है, स्नो है, फ्रॉस्ट है, ये भी चीज़ें इशू हैं उसके साथ। और फिर लॉन्ग रोटेशन पीरियड है, हम चाहते हैं कि रोटेशन पीरियड भी थोड़ा कम हो या फिर इंटरमीडिएट हमें कुछ बीच-बीच में भी क्रॉपें मिल जाएं, क्योंकि अगर हम कॉमर्शियल लेवल पर अगर देखा जाए और अगर हमने सपोज 5-10 साल की रोटेशन की क्रॉप लगा ली तो कोई भी फार्मर है उसे लगा सकता है। लेकिन अगर आपने टीक लगा दिया, कोई फार्मर अगर टीक को लगाए तो वो आज लगाने के बाद 40 साल बाद दे, कोई फार्मर ने अगर जिसके पास 2 हेक्टेयर ज़मीन है और उसने 1 हेक्टेयर में लगा दिया तो 1 हेक्टेयर में सर्वाइव नहीं कर पाएगा। 40 साल बाद वो करोड़पति बनेगा तब बनेगा, तब तक तो वो आधे आधा परिवार है ना वो निकल जाएगा इस दुनिया से। तो ये दिक्कतें हैं कि सभी ये चाहते हैं कि जब मैच्योर क्रॉप आए, जब आए तब आए, लेकिन उससे पहले कुछ इंटरमीडिएट बीच-बीच में यील्ड मिलती रहे, जिससे सिस्टम बचा रहे, जो करने वाला उसकी आमदनी बनी रहे। तो ये इस टाइप की जो इंटरमीडिएट यील्ड की बात की जाए तो क्लियर फिलिंग में हमें बहुत ज़्यादा कुछ मिलता नहीं है। इसके साथ फिर अपने वो लेबर वाले इशू हैं। जब आप यहाँ पर जब आर्टिफिशियल रीजनरेशन करते हैं तो उस टाइम पे बहुत ज़्यादा मनी की ज़रूरत होती है, इस पूरे इंफ्रा को मेंटेन करने की है, मार्केट के इशू है, मतलब एकदम जब प्रोडक्शन बढ़ेगा तो उसके साथ मार्केट की इशू है और इन्वेसिव जो स्पीसीज है उनकी इशू है। और यहाँ पर यही वजह है क्योंकि जब फॉरेस्ट सिस्टम अगर आपका प्रॉफिटेबल नहीं रहेगा तो इन्वेस्टमेंट आएगा क्या? नहीं आएगा। तो कौन इन्वेस्ट करेगा? तो इस, इस टाइप से प्राइवेट सेक्टर भी नहीं आएगा। तो इसका एक अल्टरनेट खोजा गया और वो खोजा गया Shelterwood system.
तो यहाँ Shelterwood system के काफ़ी टाइप्स हैं, उन्हें एक एक करके देखेंगे। तो Shelterwood system में पहला सिस्टम आता है यूनिफॉर्म सिस्टम। ये जो यूनिफॉर्म सिस्टम है ये कुछ नहीं है, ये बिल्कुल क्लियर felling system ही है। बस देखो, Shelterwood का पहले आपको मतलब समझना होगा। शेल्टर का मतलब क्या हुई, छाई, और वुड का मतलब क्या है, लकड़ी, मतलब लकड़ी की छाई। तो Shelterwood system में पहला आया यूनिफॉर्म का मतलब एक सी, बिल्कुल एक सी, मतलब आपकी जो छाई है वो बिल्कुल एक सी है, मतलब हर जगह यूनिफॉर्म है, हर जगह एक सी है। तो ये बिल्कुल क्लियर felling system है। बस हमने क्या किया कि सपोज ये जो एरिया था उसमें पूरे पेड़ काटने थे, वो पूरे ना काट के बीच बीच में कुछ कुछ पेड़ छोड़ दिए। ये जो पेड़ छोड़ दिए उससे क्या होगा, एक तो ये जो पेड़ छोड़े ये क्या करेंगे, सीड प्रोड्यूस करेंगे और सीड इसी एरिया में नीचे गिर जाएंगे। तो इस टाइप से ये एरिया का जो रीजनरेशन है वो काफ़ी हद तक इन पेड़ों से हो जाएगा और लगभग 20-30% अपन आर्टिफिशियली प्रमोट कर देंगे। तो रीजनरेशन आर्टिफिशियल और नेचुरल दोनों होगा, सीड से ही होगा, बट ये है कि यहाँ नेचुरल का काफ़ी बड़ा हिस्सेदारी आ जाती है। तो इस, तो इस टाइप से अपनी जो कॉस्ट है वो कुछ कम हो गई। यहाँ पर जैसे कितने पेड़ छोड़ते हैं तो यहाँ पर सीधा सीधा लिख रखते हैं 25 से 100 ट्रीज पर हेक्टेयर हम इसमें छोड़ देते हैं, एवरेज पर हेक्टेयर, हेक्टेयर हम छोड़ देते हैं। अब बात की जाए क्रॉप की कि क्रॉप कैसी होगी, तो क्रॉप बेसिकली इवन एजेड ही होगी। आप बोलोगे कि हाँ इवन एजेड कैसे, एक बात बताओ, एक हेक्टेयर में अगर आपके या एक हेक्टेयर में आपके यहाँ पर ट्रीज कितने थे, 10,000, जस्ट एक एग्जांपल, 10,000 में से आपने यहाँ पर 1% पेड़ छोड़ दिए, 10,000 का लगभग 1% 100 हुआ, आपने उसके 1% या 2% ट्री छोड़ दिए, रिमेनिंग 98% ट्रीज को कट कर दिया। तो जब दोबारा से प्लांटेशन करोगे तो इसी 98% एरिया में लगाओगे, तो ये एरिया का 98% या 99% एरिया की जो क्रॉप है वो तो एक ही एज की है, 1-2% के चक्कर में थोड़ी कोई पड़ेगा। तो यहाँ की जो क्रॉप है वो बेसिकली बोला जाए तो वो इवन एजेड है, यानी कि पूरी की पूरी जो एज है वो एक ही है। और फिर यहाँ पर वही है कि एक बार हम लगा देंगे, फिर हम weeding, cleaning, tending operation, thinning, ये सब चीज़ें पचड़ा जो है वो चलता रहता है, इसे यहाँ पर देखने की कोई ज़रूरत है नहीं। तो एक्चुअल में जो यूनिफॉर्म सिस्टम है ये क्या है, ये क्लियर felling system ही है। बस क्लियर felling के साथ क्या इशू था कि जब हम पेड़ काट देते थे तो एरिया ओपन हो जाता था, तो जो फ्रॉस्ट वगैरह के इशू थे वो काफ़ी बढ़ रहे थे, खासकर फॉरेस्ट एरिया में फ्रॉस्ट के भी इशू हैं। तो इन्होंने कहा कि एक काम करते हैं, यहाँ पर कुछ पेड़ छोड़ देंगे, तो ये पेड़ जो हैं वो एक तो यहाँ के एरिया को सीड प्रोवाइड करवा देंगे, दूसरा क्या कर देंगे, ये अगर फ्रॉस्ट पड़ेगी तो ये यहाँ पर जो नई ग्रोथ होगी उसको एक टाइप से शैडो का काम करते हैं, छाई प्रोवाइड करवा देंगे। तो Shelterwood के साथ कुछ पेड़ छोड़ दिए, उन्होंने अपनी शेल्टर दे दी, छाई दे दी, तो बस ये यूनिफॉर्म Shelterwood system है।
या तो आप इसे यूनिफॉर्म सिस्टम एग्जाम में जब भी आएगा तो या तो आपसे लिखा होगा यूनिफॉर्म Silviculture system या यूनिफॉर्म सिस्टम, या ऐसा आ सकता है यूनिफॉर्म Shelterwood system, इस टाइप से टाइटल से वो नाम पूछ लिया जाता है। अब अगर आपसे ये बोला जाए कि लेंथ ऑफ रीजनरेशन पीरियड, ये अभी का मुद्दा नहीं है, इसे बाद में डिस्कस कर लेंगे। ये जो हमने यूनिफॉर्म किया इसका इशू क्या है, मतलब हमने इसमें क्या किया है कि जो क्लियर felling system था अपना, उसके जो डिसएडवांटेज थे जो एरिया ओपन के, उनको हमने काफ़ी हद तक कुछ कम कर लिया। सब कुछ नहीं कम हुआ, लेकिन ये बोलो कि उनको हमने 20-25% तक हमने कम कर लिया यूनिफॉर्म Shelterwood system अडॉप्ट करके। अब यहाँ पर एक और चीज़ आती है, क्लियर फेलिंग में जैसे ही हम एक बार में पूरी की पूरी क्रॉप उड़ा देते थे, Shelterwood में हम एक ही बार में पूरी क्रॉप नहीं उड़ाते हैं। यहाँ पर हम क्रॉप को धीरे धीरे करके उड़ाते हैं। इसके पीछे रीजन ये है कि हम चाहते हैं कि जब पुरानी क्रॉप कटे तब तक यहाँ नई क्रॉप आ चुके हैं, नई क्रॉप आ जाए। तो इसके लिए क्या करेंगे, अगर अपना क्रॉप है ये 10 साल पे कटेगी तो ये मान के चलो आप 9 साल की हो चुकी है, एक साल पहले ही मैच्योरिटी से एक साल पहले ही अपन क्या करेंगे, यहाँ पर कुछ पेड़ों को काट देंगे, दो चार को। ये दो चार को क्यों काट रहे हैं, उसके पीछे रीजन ये है कि जो क्रॉप लगाई थी अपने, इसके क्रॉप के जो क्राउन है वो एक दूसरे में घुस करके एक बड़ा अच्छी टाइप के कैनोपी की बहुत डेंसिटी बना लेते हैं। उसका रिजल्ट ये होता है कि ज़मीन पे लाइट नहीं पहुंच पाती है। अगर आप नीचे सीड लगाओगे तो बहुत सारे प्लांट के जो सीड होते हैं उनके जर्मिनेशन के लिए चाहिए होती है धूप या थोड़ा टेम्परेचर। जब ये लाइट नीचे पहुंच ही नहीं पाएगी तो इनका जर्मिनेशन हो पाएगा? नहीं हो पाएगा। तो आप वहाँ पर कुछ पेड़ों को काट देते हैं जिससे नीचे सीड जो है उन्हें लाइट मिल पाए और ये सीड थोड़े जर्मिनेट हो जाएं। जब ये सीड जर्मिनेट हो जाएंगे, जर्मिनेशन तो हम सीड जर्मिनेट होकर के क्या बोलते हैं, हम उसे सीडलिंग बोलते हैं। तो इसे हम सीडलिंग को रीजनरेट करने के लिए हम जो करते हैं इसे हम बोलते हैं सीडलिंग फिलिंग। मतलब Shelterwood में क्रॉप को एक बार में ना काट के 6-7 बार में काटते हैं या 3-4 ऑपरेशन में काटते हैं। तो पहले में जब हम कुछ पेड़ों को हटाते हैं, उनका पर्पज अपना होता है वहाँ सीडलिंग पैदा करना। तो हम कुछ पेड़ हटा देंगे, वहाँ जो सीड पड़े होंगे वो जनरेट होना शुरू हो जाएंगे, उगना शुरू हो जाएंगे। तो पहली फिलिंग जो होती है उसे हम बोलते हैं सीडलिंग फिलिंग। अब क्योंकि जो सीडलिंग है वो धीरे धीरे और बढ़ेगी, बढ़ेगी मतलब ग्रोथ करेगी, ग्रोथ करेगी तो उसे और लाइट की ज़रूरत है। अब जब और लाइट की ज़रूरत है, पहले, पहले पेड़ जो थे वो ठीक हमने थोड़ी बहुत खोला था, अब इनकी डिमांड जो थी पहले तो कंप्लीट हो गई, लेकिन अब इनकी डिमांड लाइट की और बढ़ गई, और बढ़ गई तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर जाके कुछ पेड़ों को और काट देंगे सेकेंड टाइम। दो तीन मंथ रुकेंगे तो इनकी जो नए पेड़ थे जो नीचे उग रहे थे इनकी जो ज़रूरत है वो और बढ़ेंगी, तो हमें कुछ और पेड़ निकालेंगे। तो ऐसे हम चलते रहेंगे। सेकंड टाइम है, थर्ड, थर्ड टाइम है, फोर्थ टाइम है, तो इस टाइप से चलता रहता है। तो ये जो चीज़ें होती हैं थर्ड फोर्थ फिफ्थ, इनको हम बोलते हैं सेकेंडरी फिलिंग। इस सेकेंडरी फिलिंग चाहे वो एक भी हो सकती है, पाँच छः सात तक कितने भी ऑपरेशन हो सकते हैं। और इसी में जो लास्ट ऑपरेशन होता है, जब हमें पता कंफर्म हो जाता है कि जो हमने नीचे क्रॉप लगाई थी ये पूरी तरह से स्टेबलाइज हो चुकी है और अब इसे कोई खतरा नहीं है, खासकर किसका, जो फ्रॉस्ट वगैरह का जिसका हमें झंझट था, अब क्योंकि वो पुरानी वाली क्रॉप ने इसे पूरा प्रोटेक्ट कर दिया है। तो अब इसके बाद हम क्या करेंगे, ये जो अपनी क्रॉप थी इसे फाइनली पूरी हटा देंगे, एक्सेप्ट जो हमने बोला था ना 25 से 100 पेड़, तो 25 से 100 पेड़ को छोड़ करके बकाये की पूरी क्रॉप हम हटा देंगे। तो हम इसको जब पूरी को फाइनल को हटा देते हैं तो हम उसे बोलते हैं फाइनल फिलिंग। तो यहाँ पर जो फिलिंग ऑपरेशन है इसमें शेल्टर वुड में, वहाँ क्लियर फिलिंग जैसा नहीं है कि आज हम गए और दो दिन में पूरे खेत साफ कर दिया। यहाँ पर फिलिंग ऑपरेशन धीरे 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 होते हैं। पहले स्टार्टिंग हम सीडलिंग को स्टेबलाइज करने के लिए करेंगे सीडलिंग फिलिंग, और एक होता है फाइनल फिलिंग। और सीडलिंग और फाइनल फिलिंग के बीच में जितने भी ऑपरेशन किए गए हों उन सबको इकट्ठा बोल के कर देते हैं सेकेंडरी फिलिंग। अब एक टाइम आता है, कई बार आपको जो क्वेश्चन में कभी-कभी दो टर्म आ जाते हैं, उसमें एक होता है रीजनरेशन फिलिंग और दूसरा होता है रीजनरेशन इंटरवल। तो देखो क्रॉप को रीजनरेट करना, चाहे वो नेचुरल हो रही है आर्टिफिशियल, आपने सीढ़ियाँ नेचुरल डाले या यहाँ पर आर्टिफिशियली डाले या पेड़ों ने ही झड़ा दिए थे और वो नेचुरल थे, आपने जो ऑपरेशन शुरू किया वो यहाँ से शुरू किया और यहाँ से ये ऑपरेशन चलता रहा और फाइनल क्रॉप स्टेबलाइज तक है। तो ये जो पीरियड है इसको हम बोल देते हैं, यहाँ से यहाँ तक पहुँचने का जो टाइम पीरियड है इसको बोलते हैं रीजनरेशन इंटरवल। मतलब वो टाइम पीरियड जहाँ हम सीडलिंग फिलिंग से चालू कर रहे थे और फाइनल फिलिंग तक पहुँचने में कोई पर्टिकुलर एरिया को जो टाइम पीरियड लग गया वो है रीजनरेशन इंटरवल। मतलब उस एरिया को रीजनरेट होने में जो टाइम लगा वो है रीजनरेशन इंटरवल। और दूसरा कई बार एक टर्म आता है वो है रीजनरेशन फिलिंग। मतलब रीजनरेशन के लिए आपने कौन-कौन सी वहाँ फिलिंग की, तो आपने कौन सी की, पहले आपने वहाँ पर सीडलिंग फिलिंग की, फिर सेकेंडरी फिलिंग की, फिर फाइनल फिलिंग की। तो ये तीनों फिलिंग किसके अंडर आ गई, रीजनरेशन फिलिंग के अंदर आ गई।
अब यहाँ पर एक मुद्दा और चलेगा, वो है पीरियोडिक ब्लॉक। तो यहाँ पर जो रीजनरेशन फिलिंग वाला मुद्दा है ये आपको समझ में आया। अब यहाँ पर कभी-कभी एक इशू आ जाता है कि जो रीजनरेशन पीरियड है, यानी कि जो अपना रीजनरेशन इंटरवल था, यहाँ से लेकर के कहाँ अपना सीडलिंग फिलिंग से फाइनल फिलिंग तक का, तो जो रीजनरेशन पीरियड था या रीजनरेशन इंटरवल था, ये किस बात पर डिपेंड करता है। तो क्योंकि ये जो पीरियड है बहुत सारी चीज़ों पर डिपेंड कर सकता है। फॉर एग्जांपल वहाँ की वेदर जो है वो बहुत घटिया थी, मतलब फ्रॉस्ट अक्सर पड़ जाता था। Shelterwood system में एक शब्द और है जिसे हम बोलते हैं पीरियोडिक ब्लॉक। ये काफ़ी बार बार टर्म आएगा और लगभग पूछा भी कई बार जाता है कि आखिर ये पीरियोडिक ब्लॉक होता क्या है। तो पहले हम इस कॉन्सेप्ट को समझ लेते हैं कि आखिर है क्या। जैसे कि अपन ने क्लियर felling system में क्या किया था कि अपने पास जो टेन थाउजेंड हेक्टर का जो एरिया था उसे टेन छोटे-छोटे पार्ट में डिवाइड कर दिया था, जिसे एक पार्ट को हमने क्या बोला था, इसको हमने बोला था एनुअल ब्लॉक। अब ये एनुअल ब्लॉक के साथ इशू ये था कि जब हम इसको एनुअल ब्लॉक की क्रॉप को हार्वेस्ट कर देते थे एक बार में, तो क्योंकि रीजनरेशन जो था अपना वो पूरा आर्टिफिशियल था, तो जैसे ही हमने क्रॉप हार्वेस्ट की, नर्सरी से हम जो सीडलिंग लेके आए और वहाँ ट्रांसप्लांट कर दी या फिर सीड हमने वहाँ लगा दिए, तो यहाँ पर जो रीजनरेशन है, इस एरिया का जो रीजनरेशन है वो क्विक हो जाता है, दो तीन मंथ में ही हो जाता है। लेकिन यहाँ पर इनिशियल कॉस्ट बहुत ज़्यादा था, तभी तो हमने Shelterwood system को अडॉप्ट किया। तो Shelterwood system में क्या है, खासकर एक तो हम यहाँ पर ये अपना जो कॉस्ट है वो बढ़ाना नहीं चाहते, दूसरा ऐसे एरिया जो इनएक्सेसिबल है, हिली है, हिमालय के एरिया है, या कहीं सेंट्रल या साउथ इंडिया में कहीं ऐसी पहाड़ी है, वेस्टर्न घाट के सतपुड़ा के जंगल है, जहाँ आसानी से इस टाइप की एक्टिविटी को करना पॉसिबल नहीं है, क्योंकि वहाँ हो सकता है वाइल्ड लाइफ का इशू है, टाइगर है, पता पड़ा है कि आप रीजनरेशन करने गए और टाइगर ने उनका रीजनरेशन करवा दिया। तो जो ऐसे एरियाज हैं वहाँ पर आप ये एनुअल क्रॉप के कॉन्सेप्ट पे नहीं चलते हो। वहाँ क्या करते हो कि इस पूरे एरिया को हम छोटे-छोटे ब्लॉक में डिवाइडेड कर देते हैं, जिन्हें हम बोलते हैं पीरियोडिक ब्लॉक्स। अब मान के चलो कोई एरिया है, ये एक ले लेते हैं हम चीर पाइन को ले लेते हैं। अब चीर पाइन में क्या होता है, हिमालय में इसका रोटेशन पीरियड कितना है, सौ साल का। अगर चीर पाइन के इस एरिया को देखा जाए, अगर हम एनुअल ब्लॉक की बात करें इसकी, अगर एनुअल ब्लॉक में बना दिया तो हमें यहाँ सौ एनुअल ब्लॉक बनाने पड़ेंगे, क्योंकि एक का रीजनरेशन पीरियड होता है वो पच्चीस साल। तो ये बहुत दिमाग का दही कर देता है जब छोटे-छोटे ब्लॉक आप बहुत ज़्यादा बनाओगे।
क्योंकि इस एक एरिया को रीजनरेशन में 25 साल लग जाते हैं। 25 साल कैसे लग जाते हैं? मान के चलो मैंने जैसे बोला इस साल रीजनरेशन हुआ, अगले साल फिर हुआ, अगले साल हुआ, तीन साल में क्रॉप काफ़ी अच्छी खासी स्टेबलाइज हो चुकी थी। लेकिन चौथे साल वहाँ लग गई आग, क्योंकि कॉनिफर्स हैं, आग बहुत पकड़ते हैं, खासकर क्राउन फायर। आग लग गई, ये पूरा एरिया फिर साफ हो गया नीचे से। तो ऐसी समस्याओं से बचने के लिए हम एक एवरेज निकालते हैं। तो एक एरिया को चीर पाइन में अगर उस एरिया को हम रीजनरेट करें तो उसे लग जाते हैं 25 साल। तो अब 25 साल तक कौन इंतजार करेगा उस एक एनुअल कूप का? तो यहाँ पर हमने एनुअल कूप को, ये 10 एनुअल कूप जो बना रहे थे, 10 ना बना के हमने 4 कूप बना दिए, और हमने उन्हें एनुअल मतलब एक साल वाले ब्लॉक ना बना के, यानी कि एनुअल ब्लॉक ना बना करके हमने उनका पीरियड बढ़ा दिया। तो इन्हें हम बोलते हैं पीरियोडिक ब्लॉक। एनुअल ब्लॉक ना बोल के पीरियोडिक ब्लॉक, एनुअल कूप ना बोल के क्या बोलेंगे, पीरियोडिक ब्लॉक। मतलब वो ब्लॉक जिसको कोई एक स्पेसिफिक पीरियड के लिए हमने छोड़ रखा है। तो जैसे चीर पाइन की बात की जाए तो चीर पाइन का रोटेशन होता है वो 100 ईयर होता है और एक एरिया को ब्लॉक को रिजनरेट करने में 25 साल लगते हैं। तो इस टाइप से हम उसको चार पीरियड, चार ब्लॉक में डिवाइडेड कर देते हैं चीर पाइन के फॉरेस्ट को, यानी कि जो अपना एरिया है चीर पाइन के लिए उसे हमने चार पार्ट में डिवाइडेड कर दिया। तो इस टाइप से हम क्या कर देते हैं कि चार ब्लॉक में बना दिया। तो जैसे अपना पहला ब्लॉक है, जब इसमें रीजनरेशन वर्क हो रहा होगा, मतलब 25 साल का होगा, यहाँ पर क्रॉप 1 से 25 साल तक की होगी, तो दूसरे क्रॉप में जो क्रॉप, दूसरे ब्लॉक में जो क्रॉप होगा वो होगी 26 से 50 साल तक के आसपास की। तीसरे में कितना होगी, 51 से 75 तक की, और फोर्थ में कितना होगा, 76 से 100 एज तक की। तो यहाँ पर जो क्रॉप होगी उसे हम हार्वेस्ट कर रहे होंगे और यहाँ अभी रीजनरेशन वर्क चल रहा होगा। जब इसमें हार्वेस्ट हो जाएगी क्रॉप तो फिर हम इसमें रीजनरेशन वर्क करने लगेंगे, ये दूसरा ये ब्लॉक शिफ्ट हो जाएगा इधर। तो इस टाइप से आपको क्या याद रखना है, इसके पचड़े में पड़ने की ज़रूरत नहीं है। आपको एक बात तो ये याद रखो कि चीर पाइन में जो रोटेशन है वो 100 साल का है और उसका रीजनरेशन पीरियड 25 साल का है। इसको एक्चुअली याद रखो क्योंकि एक दो बार ये सीधा सीधा पूछा जा चुका है। दूसरा ये है कि पीरियोडिक ब्लॉक क्या होता है, सीधा क्वेश्चन आता है। तो पीरियोडिक ब्लॉक का मतलब है कि आपने फॉरेस्ट एरिया जो है उसका एक छोटा सा पार्ट है जिसे रीजनरेशन एक्टिविटी के लिए किसी स्पेसिफिक पीरियड के लिए सेपरेट कर दिया। तो जो अभी हमने यहाँ पर पढ़ा था seedling felling, secondary felling, final felling, ये जो टाइम लग रहा था वो यही था। कहने का मतलब एनुअल कूप में जो क्लियर फिलिंग कर रहे थे वहाँ पर तो इतने की पचड़ा ही नहीं है ना। पचड़ा क्यों नहीं है? क्योंकि हमने सीधे सीधे आया और आर्टिफिशियली ट्रांसप्लांट कर दिए। लेकिन जैसे देवदार या चीर पाइन है उनमें क्या है कि हमें धीरे धीरे क्रॉप को ओपन करना पड़ता है। तो पहले में हमने सीडलिंग फिलिंग में उन्हें ओपन किया, मान के चलो ये 25 साल लगने वाले हैं, तो पहली साल हमने सीडलिंग फिलिंग की।
ये सीडलिंग फिलिंग अगले दो तीन साल तक यहाँ पर करते रहा और धीरे धीरे जब सीडलिंग स्टेबलाइज हो गई तो सीडलिंग जैसे जैसे ग्रोथ करती जाएगी हम क्रॉप को और ओपन करते जाएंगे, किसके थ्रू, सेकेंडरी फिलिंग के थ्रू। और फाइनल में जब एज आएगी, अब लगभग अपनी तेईस चौबीस साल का पीरियड आ जाएगा, तब अपने पूरे एरिया में जो देवदार है या चीड़ पाइन है वो स्टेबलाइज हो चुका होगा। जब अपन को कंफ्यूज हो जाएंगे, कंफर्म हो जाएंगे इस पूरे एरिया में ये क्रॉप स्टेबलाइज हो चुकी है, तब हम उसका कर देंगे फाइनल फिलिंग। वो जो कुछ Shelterwood ट्रीज हैं बीस पचास, उन्हें छोड़ के बकाया के सबको मेजोरिटी को कट कर देंगे। तो ये है रही अपनी फाइनल फिलिंग। तो अब आपको जो टर्म था, एक तो रीजनरेशन फिलिंग, वो सब समझ में आ गया, क्योंकि रीजनरेशन फिलिंग हमने रीजनरेशन वर्क यहाँ से शुरू किया और यहाँ तक खत्म हुआ। तो रीजनरेशन फिलिंग में तीनों फिलिंग आती है। और रीजनरेशन जो इंटरवल है वो मतलब क्या है, यहाँ से लेकर के यहाँ तक लगने वाला टाइम, चाहे उसे रीजनरेशन इंटरवल बोलो या रीजनरेशन पीरियड बोलो, एक ही बात होती है दोनों की दोनों। अब अपना आता है यूनिफॉर्म सिस्टम। यूनिफॉर्म सिस्टम के एडवांटेज और डिसएडवांटेज। तो अगर एडवांटेज की बात की जाए तो क्लियर felling system थे उसके जो डिसएडवांटेज थे उन्हीं को तो हमने कहीं ना कहीं यहाँ कम किया। जैसे कि वहाँ सॉइल जो थी वो बिल्कुल कम्प्लीटली सीधी ओपन हो जाती थी, यहाँ हमने सॉइल को कम्प्लीटली ओपन नहीं किया, काफ़ी हद तक रिस्क के ओपन की थी वो एक्सपोज जो होने की कंडीशन थी उसे रिड्यूस की। दूसरा, यहाँ पर जो ट्रीज थे उन्हें एक बार में फिल ना करके हम थोड़े पीरियड से करते हैं। इससे क्या होता है कि जो नई रीजनरेशन है उसे स्टेबलाइज होने में काफ़ी हद तक सपोर्ट मिल जाता है। और दूसरा, आप जब पेड़ काटते हो, जैसे कि अगर यहाँ किसी पीरियोडिक ब्लॉक में चीड़ पाइन के में पीरियोडिक ब्लॉक में आप पच्चीस साल में काटोगे तो एक ही ब्लॉक से अगले पच्चीस साल तक कटाई होती रहेगी, तो मार्केट में जो लकड़ी है वो धीरे धीरे जा रही होगी। इसके साथ एक एडवांटेज यहाँ ये भी है कि ऐसी स्पीसीज जो दूसरे पेड़ की सैड में उगती है, मतलब सैड बियरर या सैड डिमांडर, खासकर सैड डिमांडर स्पीसीज। तो सैड डिमांडर स्पीसीज जो क्लियर फिलिंग में तो लगा ही नहीं सकते थे क्योंकि क्लियर फिलिंग में उन्हें कोई शैडो मिल ही नहीं रही थी। यहाँ पर सैड डिमांडर स्पीसीज को भी ग्रो करना पॉसिबल है, जैसे कि एबीज पिंड्रो, उसको भी Shelterwood system में उगाना पॉसिबल है। अब आपको एक बात समझ में आ गई कि हाँ, बकाये की जो चीज़ें हैं वो चीज़ें काफ़ी हेल्प कर देती हैं। जैसे कि एक टर्म और आ जाता है रिड्यूस लेंथ ऑफ रोटेशन, बोला ये रोटेशन की जो लेंथ है उसे घटा देता है। आप बोल सकते हो कि ये रोटेशन पीरियड को कैसे घटाएगा, क्योंकि जैसे ये क्रॉप लगी थी, ये यहाँ से लगी थी और एक एक पीरियड ब्लॉक, दूसरा, तीसरा और चार, यानी कि इसकी ज़िंदगी के चार पीरियड थे। अब क्योंकि जो नई क्रॉप थी वो तो यहीं से शुरू हो गई थी, तो इसने यहाँ पर जो पीरियड था वो उसने तीन ही कवर किए पचहत्तर साल, कितने सेवेंटी फाइव ईयर्स, बकाया के तो पच्चीस साल तो इसने इसके अंडर कर लिए।
और वैसे इसके साथ एक नई क्रॉप जो लगेगी वो इसके अंडर कर लेगी। तो एक्चुअल में आपको जो पीरियड लगा इस क्रॉप को अगर बात की जाए तो इसे तो पचहत्तर साल ही लगे, या आपने उस एरिया को इस क्रॉप के लिए पचहत्तर साल ही दिए पूरे डेडिकेटेड, टोटल डेडिकेटेड। रिमेनिंग पच्चीस साल तो उसने दूसरे के अंडर कर लिया। तो इस टाइप से बोला जाए तो जो रोटेशन पीरियड है वो एक सौ साल ना हो, एक सौ बीस साल ना होके आपने उसे पचहत्तर साल ही कर दिया, या सौ साल ना होकर के पचहत्तर कर दिया, तो पच्चीस परसेंट अपना रोटेशन पीरियड है वो रिड्यूस हो जाता है। तो इसके एडवांटेज पढ़ लोगे, कोई इशू है नहीं इसमें। अब मुद्दा आ जाता है यहाँ डिसएडवांटेज का। देखो क्लियर फेलिंग में क्या होता था अपने पुराने वाले सिस्टम में, आपने फसल को एक बार में काट दिया तो वहाँ एक तो मैकेनाइजेशन पॉसिबल था, बड़ी-बड़ी मशीनों से आसानी से काटा जा सकता था। यहाँ पर पॉसिबल नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ बहुत सारे पेड़ हैं, आप पुराने को काटोगे तो नीचे जो रीजनरेशन है वो गिर जाती है, उसके साथ इशू है। आपने जो नई रीजनरेशन जो लगा रखी थी, बड़ा पेड़ उनके पास गिरेगा तो ये नई वाले जो बच्चे थे ये सब कुचल जाते हैं वहाँ। एक तो ये इशू है। दूसरा, यहाँ एक बार में तो आप काटते नहीं हो, कभी चार पेड़, कभी दस पेड़, कभी बारह पेड़, तो ये जो छुट्टे में काटते हो इस वजह से यहाँ ऐसा पॉसिबल नहीं है कि आप मशीन लेके आओ और मशीन से एक बार में काट दो, तो यहाँ मैकेनाइजेशन पॉसिबल नहीं है। और मैकेनाइजेशन क्या करता है, कॉस्ट को रिड्यूस कर देता है। तीसरा इशू इनके साथ क्या है, ये जो ग्रेजिंग राइट है, अगर यहाँ पर चीड़ पाइन फॉरेस्ट है, अगर वो क्लियर फेलिंग में मान के चलो होता है तो उसमें एक ही साल में पूरे एरिया को रीजनरेट करके अगले दो तीन साल बाद इस एरिया को ग्रेजिंग के लिए खोल दिया जाता। अब आप इसे Shelterwood के यूनिफॉर्म सिस्टम के अंडर लेके आ रहे हो, इस पर्टिकुलर पीरियोडिक ब्लॉक को अगले पच्चीस साल के लिए बंद कर दिया, तो तीन साल सही थे या पच्चीस साल बंद रहना, तो इसमें बंद ज़्यादा हो जाता है। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं लोगों के राइट वायोलेट होते हैं और वो सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट में चले जाते हैं, केस ठोक देते हैं। तो यहाँ पर ये भी चीज़ है, इशू है। इसके साथ एक इशू और है, यहाँ पर जब आप पेड़ काटते हो तो पेड़ जब स्टार्टिंग में आपने सीडलिंग फिलिंग की, फिर सेकेंडरी फिलिंग चलती रही, कई बार जब तक आपकी फाइनल फिलिंग आती है तब तक आपने काफ़ी हद तक पेड़ों को काट चुके होते, तो पेड़ों की जो डेंसिटी है वो कम हो गई। अब अगर कहीं आंधी तूफान आ गई तो वो ये जो पेड़ अच्छे पेड़ थे जिन्हें आपने अभी तक छोड़ रखा था, उनकी साइड का सपोर्ट तो घट गया, हट गया, तो अब वो पेड़ हवा से उड़ जाते हैं, मतलब गिर जाते हैं। तो आपको कहीं ना कहीं जो मैकेनिकल डैमेज होती है वो भी उन पेड़ों को जो सबसे बेस्ट थे आपके, उनको मैकेनिकल डैमेज हो जाती है। तो एक टाइप से इकोनॉमिकल लॉसेस भी यहाँ हो जाते हैं। तो ये आपको समझ में आ गया यूनिफॉर्म सिस्टम के कुछ डिसएडवांटेज हैं और इसके कुछ एडवांटेज हैं। अब आपको एक बात और इस पर एक दो क्वेश्चन कर लेते हैं, फिर अपन आगे चलते हैं। क्वेश्चन है what are the objective of uniform system. Uniform system का हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है? तो ऑब्वियसली क्लियर felling system के जो डिसएडवांटेज थे उनको कुछ कम किया गया। तो there is no regulation of light and shelter against adverse climatic factor in this system. भाई रेगुलेशन तो होता है, क्योंकि हम पहले, पहले हमने थोड़ा सीडलिंग फिलिंग में काटा था, फिर ज़्यादा काटा, फिर ज़्यादा, मतलब हम क्या कर रहे हैं, लाइट को रेगुलेट कर रहे हैं। तो ये नो रेगुलेशन मतलब ये सेंटेंस हो गया गलत। दूसरा, incidence of grazing and browsing is control. हाँ ये बात सही है कि इसे काफ़ी हद तक यहाँ कंट्रोल रखा जाता है, क्योंकि ये पच्चीस साल तक तो तुम खुल ही नहीं रहे, तो इसे एक, एक अल्टरनेटिव हो सकता है ऑप्शन अपना। थर्ड है there is high risk of soil deterioration and erosion. ये तो पॉसिबल ऑप्शन नहीं है, क्योंकि आप कभी ज़मीन को ओपन छोड़ ही नहीं रहे हो, आपकी हमेशा क्रॉप वहाँ है ऊपर से छाई रखने के लिए। और जब आप मैच्योर तब काटते हो जब नई वाली क्रॉप वहाँ अपने आप को इतनी बड़ी हो चुकी होती है कि वो वहाँ पर कैनोपी पकड़ लेती है, तो इरोजन नहीं होने देती है उसमें। डी ऑप्शन है it is a system aiming at concentrated regeneration. Concentrated regeneration तो बात सही है, Shelterwood और क्लियर felling दोनों में ही है। In which the canopy is uniformly open up over the whole area of compartment to obtain uniform regeneration. तो ये भी बात सही है कि कैनोपी है वो यूनिफॉर्मली ओपन होती है, जिससे उसमें यूनिफॉर्म रीजनरेशन मिल सके। तो अब यहाँ पर ऑप्शन आपके पास एक तो यहाँ सीधे सीधे पेड़ों के बारे में बात कर रहा है और दूसरा वहाँ ग्रेजिंग और ब्राउजिंग की बात कर रहा है, तो ग्रेजिंग ब्राउजिंग का कोई वेटेज नहीं बन पा रहा है, तो इसमें अपना आंसर जो जाएगा वो जाएगा इसका डी। अब जहाँ एक बार यूनिफॉर्म सिस्टम हो जाता है, इस पर चलो एक और क्वेश्चन देख लेते हैं। The shelterwood system mature crop is remove in a series of felling, the first is called. ये जो अपने Shelterwood system में जो सीरीज ऑफ ऑपरेशन चलते हैं, कौन से seedling felling, secondary felling, final felling, तो इसमें बोला पहले को क्या बोलते हैं, तो पहला क्या अपना सीडलिंग फिलिंग। अब अपना आता है मैन ग्राफ। यहाँ पर अपन Shelterwood system का पहला वाला पार्ट पढ़ चुके हैं। ये यूनिफॉर्म सिस्टम क्यों अडॉप्ट किया गया? क्योंकि क्लियर felling system के जो डिसएडवांटेज थे उनको कम करने के लिए। लेकिन ये बोल सकते हो कि जैसे इसका थोड़ा एक अपडेटेड वर्जन आया है ये, और यहाँ से जैसे जैसे आप आगे चलते जाओगे ये उसके और अपडेटेड होते जाएंगे और ये पूरे नेचुरल टाइप के होते जाएंगे। कहने का मतलब ये जो है ये हंड्रेड परसेंट आर्टिफिशियल फॉरेस्ट है और इसे आर्टिफिशियल से नेचुरल, नेचुरल तरफ को हम बढ़ते जा रहे हैं। और यहाँ तक आते आते इसे जब आगे और आएंगे यहाँ पर, तो ये तक आते आते ये बिल्कुल ऐसा लगेगा कि जैसे ये इंसानों के खड़े हुए फॉरेस्ट नहीं है, ये नेचर के उगाए हुए फॉरेस्ट है। मतलब नेचुरल फॉरेस्ट की तरफ हम बढ़ रहे हैं धीरे धीरे। क्यों? क्योंकि आर्टिफिशियल के जो डिसएडवांटेज थे उनको जैसे जैसे हमें समझ में आया, टिकेशन है ऐसे सारी इन्हें चलते रहेंगे। तो ये जो Shelterwood system है इसमें आपको एक बात समझ में आ गई होगी।
पहला तो इसमें क्या चलेगा, अपना जो कॉन्सेप्ट है ब्लॉक का, पीरियोडिक ब्लॉक का, वो Shelterwood में चलेगा। दूसरी बात, जो अपन फिलिंग ऑपरेशन है वो क्लियर फिलिंग की तरह एक बार में न करके तीन या चार बार में कर रहे हैं, जिसमें सीडलिंग फिलिंग, सेकेंडरी फिलिंग और फाइनल फिलिंग, तो ये लगभग सबके साथ चलेगी। ठीक है, अब यहाँ पर देखो क्रॉप जो थी वो बिल्कुल इवन एजेड थी। क्वेश्चन अपने इसी बात पे आएंगे। यूनिफॉर्म सिस्टम में भी क्रॉप अपनी जो थी बेसिकली वो इवन एजेड थी, लेकिन जैसे अपन बढ़ेंगे ये इवन एजेड कम होती जाएगी और अनइवन एजेडनेस बढ़ती चली जाएगी। और इसके बाद इसका जो रीजनरेशन है वो कहीं ना कहीं आर्टिफिशियल से नेचुरल की तरफ शिफ्ट होता जाएगा। बस इसी बात पे हमें ध्यान देना है। तो यूनिफॉर्म हो गया, अब अपन दूसरे पे चलते हैं, वो है अपना group system, group shelterwood system.